हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं कविता देवभूमि उत्तराखंड के खूबसूरत शहर नैनीताल से आप सबका स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सब लोग कुशल मंगल होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ नन्हे नन्हे बच्चों के द्वारा बनाए गए छोटे छोटे से मॉडल। हाँ, मैं अपने बेटे पार्थ के स्कूल में एग्जीबिशन में गई थी, जहाँ छोटे छोटे बच्चों द्वारा वेस्ट मटेरियल से बहुत सारी चीज़ें बनाई गई थी। जैसे मुझे देखकर बहुत अच्छा लगा तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबके साथ भी मैं शेयर करूँ कि देखिए किस तरह से छोटे-छोटे बच्चों ने वेस्ट मटेरियल से कितनी खूबसूरत चीज़ें बनाई हैं। और वो सामान जिन्हें प्रायः हम फेंक दिया करते हैं, उनके ही द्वारा इन छोटे-छोटे बच्चों ने किस तरह कितनी कितनी खूबसूरत चीज़ें बनाई हैं। मैं खुद देखकर आश्चर्यचकित थी कि इतने छोटे बच्चों की कितनी अच्छी अच्छी कलाकारियाँ हैं, उन्होंने किस तरह से इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें बनाई हैं। देखिए, हर तरह की चीज़ें, चाहे वो विज्ञान से संबंधित हो, चाहे घर गृह गृहस्थी को सजाने की चीज़ें हों, चाहे मकान, कितनी कितनी प्यारी प्यारी चीज़ें। ये देखिए ताजमहल बनाया है बच्चों ने। और यही नहीं, इतनी खूबसूरत खूबसूरत पेंटिंग बनाई गई थी छोटे छोटे बच्चों द्वारा। देखकर सच में बहुत अच्छा लग रहा था और गर्व महसूस हो रहा था कि हमारे देश के बच्चे कितने ही कितने होनहार हैं और उन्हें कितना अच्छा अच्छा ज्ञान है, कितनी अच्छी उन्होंने कलाकृतियाँ बनाई हैं। सच में देखकर बहुत ही अच्छा लग रहा था। एक से एक खूबसूरत चीज़ें देखिए, वाद्य यंत्र भी बच्चों के द्वारा बनाए गए हैं और ये गत्तों के द्वारा बनाए गए हैं। तो और देखिए किस तरह, यही नहीं कि बहुत खूबसूरत मॉडल, ये किस तरह से देखिए ये कितना सुंदर बनाया है बच्चों ने। वॉल हैंगिंग भी इतने खूबसूरत थे कि जिनको बता पाना भी संभव नहीं है। इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपके साथ इन बच्चों की, छोटे-छोटे बच्चों की कलाकारी शेयर करूँ। और मैं पूरी उम्मीद करती हूँ कि जिस तरह मेरा मन इन कलाकृतियों ने मोह लिया था, आपको भी इनको देखकर बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए, हर कक्षा के बच्चे अपने अपने टैलेंट के अनुसार बहुत सारी चीज़ें बनाए हुए थे। और कुछ तो छोटी कक्षा के बच्चे भी इतनी खूबसूरत चीज़ें बनाए थे कि यकीन नहीं हो रहा था कि मात्र कक्षा दो में या कक्षा एक में पढ़ने वाला बच्चा इतनी सुंदर कलाकृति बना सकता है। ये देखिए, इसरो का मॉडल भी बनाया है बच्चों के द्वारा। और महज कागज़ की, कागज़, गत्ते और वेस्ट मटेरियल, वेस्ट कपड़े, इनसे ही बच्चों ने ये सब चीज़ें बनाई हैं।
ये देखिए, बच्चों ने खुद ही राखियाँ बनाई हैं। अभी जैसे रक्षाबंधन का त्यौहार आने वाला है तो छोटे छोटे बच्चों ने खुद मेहनत करके वेस्ट मटेरियल से इतनी खूबसूरत राखियाँ भी वहाँ पर बनाई हुई थी। ये देखिए घड़ियाँ, ये देखिए शिव शंकर भोलेनाथ, जिसके लिए बच्चों ने कागज़, दिए इत्यादि का प्रयोग करके इतनी सुंदर मूर्ति बनाई है। ये देखिए बच्चों ने डॉल्स बनाई हैं। बहुत ही सुंदर, मन कर रहा था कि वहाँ से हटे ही ना। एक एक चीज़ बच्चों के द्वारा बनाई हुई इतनी खूबसूरत थी कि मन ही नहीं भर रहा था उनको देखते हुए। ये देखिए, ये क्लास वन के बच्चों ने बनाई है। छोटे छोटे बच्चों ने कितनी सुंदर सुंदर चीज़ें बनाई हैं। ये देखिए, पार्थ भी बता रहा है कि उसके क्लास के बच्चों ने किसने क्या बनाया है। सच में बच्चों के द्वारा बनाई हुई एक एक कलाकृति बहुत ही खूबसूरत थी। आशा करती हूँ आपको बच्चों के बनाए ये मॉडल, <clears throat> बच्चों का ये प्रयास बहुत अच्छा लगा होगा। जिस तरह मैंने बच्चों की इन कलाकृतियों को एंजॉय किया, वैसे ही आप भी, आप लोगों ने भी इनको एंजॉय किया होगा और आपको भी ये बहुत पसंद आए होंगे। बच्चों के ये प्रयास देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद।
फिर मिलेंगे नए व्लॉग में। Bye bye, take care all and love you all. और हाँ, जाते जाते देखिए कि किस तरह बच्चों ने ये हल्दी की थाली बनाई हुई थी। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है ना, और बाज़ार में मिलने वाली थालियों से कहीं ज़्यादा खूबसूरत ये लग रही है। चलिए अब मैं इसको यहीं पर एंड करती हूँ। फिर मिलेंगे नए व्लॉग में।